दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। दोस्तों UPPSC RO ARO paper leak मामले को लेकर के एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। आप लोग जानते हैं आर ओ ए आर ओ परीक्षा कल 11 फरवरी को हुई है और दोनों पाली के पेपर परीक्षा स्टार्ट होने से पहले ही सोशल मीडिया पर वायरल होने लगे। कई सारे स्क्रीनशॉट वगैरह भी सामने निकल के आए और कल से ही छात्र पेपर लीक में जांच कराने की मांग कर रहे थे और इस पर एक बड़ी अपडेट निकल के आई है। दोस्तों आपको बता दें, लोक सेवा आयोग ने इसमें STF से जांच कराने के लिए शासन को पत्र लिख दिया है। साथ ही साथ एक UPPSC में कमेटी भी गठित करी है जो कि इस पूरे प्रकरण की जांच करेगी। तो मामले को पूरा समझाते हुए आपको बता दें कि यहाँ पर इसमें जो है आज और कल कल से ही छात्रों द्वारा लगातार इसमें ट्विटर पर कैंपेन चलाया जा रहा है, R O A R O paper leak में जांच करवाई जाए। और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने भी वीडियो शेयर करते हुए जांच कराने की मांग की थी। तो फिलहाल यहाँ पर आप लोग अपडेट देखिए, ये अपडेट आपको देखने को मिल रही है <clears throat> जी उत्तर प्रदेश उत्तराखंड डॉट कॉम की वेबसाइट से, जहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अभी 12 फरवरी और ये अपडेट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी नौ बज के तिरपन मिनट के, अभी जस्ट कुछ मिनट पहले की अपडेट है। लिखा है आर ओ ए आर ओ परीक्षा की STF से होगी जांच, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सरकार को भेजी सिफारिश, जांच समिति बनी। अब यहाँ पर देखिए पूरे मामले को समझाया गया है। लिखा हुआ है कि समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी सोशल मीडिया के एक पोस्ट के जरिए परीक्षा की जांच कराने की मांग की थी। आरोप है कि प्रतापगढ़ की में परीक्षा के दौरान अंजोर मिश्र इंटर कॉलेज से एक अभ्यर्थी नकल करते हुए पकड़ा गया था। और नीचे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखो मामले को बताया गया कि लोक सेवा आयोग की समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के बड़ी अपडेट सामने आई है। शासन से R O A R O pre परीक्षा की जांच STF से कराने की सिफारिश की गई है। वहीं लोक सेवा आयोग ने परीक्षा की जांच के लिए आंतरिक कमेटी भी गठित कर दी है। तो कुल मिलाकर के जो अट्ठावन जिलों में आर ओ ए आर ओ की परीक्षा हुई है, जो पेपर लीक का मामला है और उसको लेकर के लोक सेवा आयोग ने पत्र लिखा है शासन को और शासन से रिक्वेस्ट करिए कि यहाँ पर जांच इसमें होनी चाहिए। साथ में कमेटी भी गठित कर दी गई है। अब जैसा कमेटी का निर्णय होगा, कमेटी इस पर छानबीन करेगी और जैसा कुछ होगा निर्णय अपनी कमेटी कमेटी जो रिपोर्ट है लोक सेवा आयोग को सौंपेगी। साथ में शासन स्तर से जो STF के लिए जांच के लिए सिफारिश की गई है, अगर शासन उसको अप्रूवल देता तो इस मामले की जांच होगी और अगर वास्तविकता से ये पकड़ में सामने आता है कि यहाँ जांच मतलब वास्तविकता से यहाँ पर नकल हुई है या पेपर लीक हुआ है तो फिर जाहिर सी बात है ये पेपर रद्द हो जाएगा और दोबारा इसकी परीक्षा करवाई जाएगी। लेकिन अभी ये कुछ भी कहना सही नहीं है कि परीक्षा रद्द हो जाएगी या नहीं हो जाएगी। वो कमेटी और जो STF टीम है वो डिसाइड करेगी कि वास्तविकता में जांच हुई, मतलब नकल हुई है, पेपर लीक हुआ है, अगर हुआ है तो कितने परसेंट हुआ है, कितना छात्र प्रभावित हो रहे हैं, ये सब चीज़ें डिसाइड करते हुए आगे कुछ भी अपडेट होगा तो आपके साथ शेयर करेंगे। धन्यवाद।